जटबत के 110 परिक्षा केंद्रों पर आयूजित हो रहे ही यूपी बोट की परिक्षाएं लगभख संपन हो चुकी है। जटबत की परिक्षाओं को लेकर काफी तैयारी की थी और प्रश्ण पत्र भी काफी आसान आई इसके चलते हैं उन्हें परिक्षा में किसी तरह की परिशानी नहीं हुई सभी परिक्षा केंद्रों पर विवस्थाएं दूस्त दिखी गुरुवार को सुभा की पाली में इस वरान विद्यार्तियों ने कहा कि हमारी परिक्षाएं तो संपन हो गई हैं बाकी जो कुछ विद्यार्तियों की परिक्षाएं बची हैं नौ मार्च को संपन हो जाएंगी यूपी वोट की परिक्षाएं नौ मार्च को पूरी तरह से संपन हो जाएंगी चनपत की 110 पर परिक्षा केंद्रों पर यूपी बोर्ट की परिक्षाएं आयोजित की गए जिसमें लगभग 86,000 से अधिक परिक्षारती समलित हुए यूपी बोर्ट की परिक्षाओं में इसकुषर और नकल विहीन संपन करानी के लिए जिला प्रिशाशन और सिक्षा विभाद के द्वा पर बहुत अच्छी है अगे क्या तयारी आपकी क्या करने वाले मैं अभी तो आइस की तयारी करेंगे 12 के बाद इंशाला बहुत अच्छा लग रहा है सारे पेपर बहुत अच्छे गए मेरे और मेरा नाम इकरा है मैं टेंट में पढ़ती हूं मेरी क्लास स्वीचर माइकल अच्छी हो रहा है सारे पेपर खतम हो गए बहुत ज्यादा अच्छी है इतने भी पेपर ते सब इजी आया थे बस थोड़ा साइंस का पेपर था जो थोड़ा तफ था लेकिन अल्ला के शुकर से वह भी बहुत अच्छे लग गया आगे चुट्टियों में आप तो रमज करना है और काफी वेब डव लबिंग का भी कोर्स करना है इस चुट्ट्रियों को एसा करना है कि हम अपने टाइम को वेस्ट नहीं करना है अच्छा ही काम में घुजारना है फिर 11 कि या ना में अपका अन्शीका कुपारी अज आज आज आपके कौन से पेपर था जबारा अच्छी का पेपर था जो कोशें आते दिन वह सारे आए खत्म हो गया है और अच्छा लग रहा है और रिजल्ट का इंतजार वासार कुछी नहीं तो आज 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 नास एक्जाम ता बस बहुत कोछी हो रही है बस यहीं करेंगे कि अच्छा रिजल्ट आए बस तो आज बहुत अच्छे करने चाहिए बस तक रहा है जो नहीं आता बबना रखिया था सारा जैसे भी हमसे हुआ पर बहुत अच्छे के लिकिल अब रुपस रिजल्ट इनतिया रिजल्ट कर आए और बहुत अच्छा मुल्ब अच्छा आना जाहीं कई है